अब विपक्षी दलों के उन नेताओं की मुश्किलें बढ़ने वाली हैं जो ईडी के घेरे में है। ये मुश्किल सुप्रीम कोर्ट ने बढ़ा दी है। दरअसल सुप्रीम कोर्ट ने एक मामले में सुनवाई करते हुए कहा कि राज्य सरकार के अधिकारियों को मनी लॉन्ड्रिंग के मामलों की जाँच के दौरान ईडी का सहयोग करना चाहिए। कोर्ट ने मद्रास हाईकोर्ट के आदेश पर सवाल उठाया है। मामला दरअसल तमिलनाडु के अवैध बालू खनन का है। इस मामले में तमिलनाडु के पाँच जिलों वेल्लोर, तिरुचिरापल्ली, करूर, तंजावुर और अरियालूर के कलेक्टरों को ईडी ने तलब किया था। लेकिन तमिलनाडु सरकार और जाँच के दायरे में आए अधिकारियों ने मद्रास हाईकोर्ट में याचिका दाखिल करके कहा था कि ईडी की जाँच सरकार और अधिकारियों के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन है। इसके बाद कोर्ट ने ईडी की जाँच पर रोक लगा दी। ईडी ने मद्रास हाईकोर्ट के इस आदेश के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट का रुख किया। इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने सुनवाई करते हुए मद्रास हाईकोर्ट के फैसले पर सवाल उठाया और कहा कि इससे राज्य सरकार को कैसे नुकसान हुआ है, किस कानून के तहत राज्य ईडी के खिलाफ ये रिट याचिका दायर कर सकता है। सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि चाहे जो हो, राज्य को ईडी की जाँच में सहयोग करना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से विपक्षी पार्टियों को बड़ा झटका लगा है। लोकसभा चुनाव से पहले सुप्रीम कोर्ट का यह फैसला केंद्र सरकार को और मजबूती देगा। दरअसल झामुमो, congress, Aam Aadmi party, Tmc और समाजवादी पार्टी समेत कई विपक्षी दलों के नेता केंद्र पर ईडी का दुरुपयोग करने का आरोप लगाते रहे हैं। विपक्षी दलों का आरोप है कि केंद्र सरकार ईडी और सीबीआई जाँच के ज़रिए उनकी आवाज़ को दबाने की कोशिश कर रही है। ईडी केंद्र के इशारों पर जाँच करती है और झूठे मुकदमे में फंसाकर जेल में डालती है। ऐसे में अब सुप्रीम कोर्ट की ओर से की गई ईडी की जाँच पर सकारात्मक टिप्पणी से विपक्षी दलों द्वारा शासित राज्यों में चल रही जाँच प्रभावित हो सकती है। फ़िलहाल देश भर के आठ बड़े विपक्षी नेता ईडी की रडार पर हैं। पहले नंबर पर है राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री hemantsoren, जिन्हें ईडी ने ज़मीन घोटाला मामले में बीते 31 जनवरी को सीएम आवास से गिरफ़्तार कर लिया था। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से अब राज्य के विपक्षी दल भाजपा को एक नया पॉलिटिकल एंगल मिल गया है, जिससे वे महागठबंधन दल को घेर सकते हैं। अगला नाम दिल्ली के पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया का है, जिन्हें ईडी ने फरवरी 2022 में गिरफ़्तार कर लिया था। उन्हें शराब घोटाला मामले में मुख्य आरोपी बनाया गया था। वहीं इस लिस्ट में अगला नाम दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल का है। अरविंद केजरीवाल को शराब घोटाला मामले में ईडी अब तक सात बार समन भेज चुकी है। केजरीवाल को 26 फरवरी को पेश होने को कहा गया है। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश के बाद अब केजरीवाल ईडी के दलदल में फंसते नज़र आ रहे हैं। अगला नाम आम आदमी पार्टी के ही एक और नेता संजय सिंह का है, जिन्हें ईडी ने बीते 4 अक्टूबर को गिरफ़्तार किया था। उन्हें भी दिल्ली के शराब घोटाला मामले में ही आरोपी बनाया गया है।
इसी मामले में दिल्ली सरकार में मंत्री रहे सत्येंद्र जैन का भी नाम है, जिसे लेकर ईडी ने बीते 30 मई को उन्हें गिरफ्तार किया था। सत्येंद्र जैन पर चार कंपनियों से जुड़े होने का आरोप है, जिसके जरिए मनी लॉन्ड्रिंग को अंजाम दिया गया। अगला नाम वेस्ट बंगाल के सीएम ममता बनर्जी के भतीजे अभिषेक बनर्जी का है। बंगाल स्कूल रोजगार घोटाला मामले में जांच के दौरान अभिषेक बनर्जी से ईडी पूछताछ कर चुकी है। उन पर प्राइमरी स्कूल नौकरी घोटाला में पैसे के अवैध लेन देन का आरोप है। तृणमूल कांग्रेस के ही एक और नेता और वेस्ट बंगाल सरकार के मंत्री रहे ज्योतिप्रिय मलिक को 30 अक्टूबर को ईडी ने गिरफ्तार किया था। उन पर करोड़ों रुपए के राशन वितरण घोटाला मामले में शामिल होने का आरोप है। बंगाल के साथ साथ बिहार में भी ईडी की जांच तेज है। राजद अध्यक्ष लालू यादव और उनके बेटे तेजस्वी यादव फिलहाल ईडी के रडार पर है। हाल ही में ईडी ने नौकरी के बदले जमीन घोटाला मामले में बाप और बेटे दोनों से लंबी पूछताछ की थी। सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले से साफ है कि अब ये तमाम नेता ईडी के जांच से बच नहीं पाएंगे। ईडी की जांच के खिलाफ अब ये सवाल खड़े नहीं कर पाएंगे। हालांकि ये केस टू केस भी निर्भर कर सकता है। वैसे आपकी इस पर क्या राय है, ये हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे ज़रूर से लाइक और शेयर करें। हमारे चैनल Loktantra19 को Facebook पर फॉलो और यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिलहाल लेते हैं अलविदा, जोहार।